Koffee with Karan का नाम Kofee with karan नहीं बल्कि फफन कुटनी है करण रखना चाहिए। जी हाँ, Kofee with karan की Season 8 की एपिसोड नंबर 1 में करण जौहर ने निभाया फफन कुटनी का किरदार और इस खूबसूरत कपल के बीच आई controversy. जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Ranveer Singh और Deepika Padukone की। वेल, Deepika Padukone और Ranveer Singh शो की एपिसोड नंबर 1 में सुना रहे थे अपनी अपनी मोहब्बत की दास्तानें, मगर कहते कहते दीपिका ने कुछ ऐसा कह दिया कि सोशल मीडिया पर दीपिका हो रही हैं ट्रोल और फैंस भी हुए आग बगोला। जी हाँ, तरह तरह के कमेंट्स मिल रहे हैं जिसमें दीपिका को बहुत सी बातों का सामना करना पड़ा। वेल, कहानी कुछ यूँ है कि दीपिका शो के दौरान शादी के पहले की लाइफ स्टोरी बता रही थी कि कैसे उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इश्यूज़ थे। इन सब इश्यूज़ की वजह से उन्होंने सिंगल रहने का फैसला किया कि इसी दौरान Ranveer Singh उनकी लाइफ में आए। उन्होंने ये भी बताया कि जब Ranveer Singh उनकी लाइफ में आए तब वो एक ही साथ कई लड़कों को डेट कर रही थीं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके और Ranveer Singh के बीच कोई कमिटमेंट ना थी और जो बात मुश्किल का सबब बनी वो ये थी कि दीपिका ने कहा कि मैं Ranveer Singh को डेट करने के दौरान और ऑप्शंस भी देख रही थी। जी हाँ, इसी बात को लेकर Ranveer Singh भी भड़क उठे। उन्होंने कहा और किसे? दीपिका ने जवाब दिया क्या किसे? इस पर Ranveer Singh ने कहा कि अभी तो तुमने कहा कि किसी और को भी देख रही थी। जिस पर दीपिका ने कहा मुझे नहीं याद कि मैंने ऐसा कुछ कहा। बस यही बात थी जिस पर Ranveer Singh भी भड़के और होने लगे दीपिका ट्रोल। किसी ने दीपिका को फेक कहा तो किसी ने कहा धोखेबाज, किसी ने कहा फ्लर्ट हुई तो किसी ने कहा हिपोक्रेट। इसके अलावा और भी बहुत किस्म के कमेंट्स पास किए गए। बस इसी बात को लेकर दीपिका हैं परेशान। अब तो कमेंट कॉलम में आप भी बताइएगा कि दीपिका को लेकर जो ट्रोलिंग हो रही है उसके बारे में आप क्या राय रखते हैं। क्या दीपिका हिपोक्रेट, फ्लर्टी, फेक या धोखेबाज हैं? क्या Ranveer Singh के साथ अच्छा हुआ, उनके छिछोरेपन का यही सिला मिलना चाहिए था? कमेंट कॉलम में ज़रूर बताइएगा और अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। Till then take care, bye bye.